omshanti. आप सबको 6 जनवरी के श्रोदान में स्वागत है। परमात्मा पिता चाहते हैं कि हम अपने पुराने संस्कार और पुराने स्वभावों को जो है हमने बनाए हुए हैं, हमारी नेचर कहते हैं उसको, उन सबको हम छोड़ें ताकि हम डबल लाइट बन पाएँ। तो पुराने स्वभाव संस्कार के बोझ, परमात्मा ने कहा है वो क्या है, बोझ को समाप्त कर डबल लाइट रहने वाले फरिश्ता भवा। जब बाप के बन गए तो सारा बोझ बाप को दे दो। अगर हम बोझ अपने ऊपर लेते हैं तो हमें या तो ईर्ष्या आती है, घृणा, नफरत, बदला लेने की भावना, या किसी से हमें द्वेष, या किसी से हमें प्रॉब्लम, क्रोध किसी ऊपर ये आती है, तब जब हमने सारी प्रॉब्लम्स अपने सर पर रखी हुई हैं। बोझ बाप को दिया तो बाप संभाले, बाप करवाए, बाप गाइडेंस दे, बाप आइडिया दे। पुराने स्वभाव संस्कार का थोड़ा बोझ भी रहा हुआ होगा तो ऊपर से नीचे ले आएगा। ऊपर से नीचे ले आएगा मतलब क्या हुआ, हमारी जो मन की अवस्था है, जो खुशी, शांति, सुख, आनंद, शक्ति जो महसूस कर रहे थे उस समय थोड़ी देर पहले, उसे हमें नीचे गिरा देगा। मतलब हमें सैडनेस, अशांति में, टेंशन में, डिस्ट्रेस में लेके आएगा। उड़ती कला का अनुभव करने नहीं देगा। उड़ती कला का अनुभव करने नहीं देगा, मतलब हल्के होने नहीं देगा, परमात्मा से योग लगाने नहीं देगा, परमात्मा के पास जाने नहीं देगा, ब्रह्मलोक को याद करने नहीं देगा। इसलिए बाप दादा कहते हैं सब दे दो, बुराइयां सारी क्या करो मुझे दे दो। ये रावण की प्रॉपर्टी अपने पास रखेंगे तो दुख ही पाएंगे। रावण की प्रॉपर्टी द्वेष, घृणा, नफरत, आलस्य, अलबेलापन, काम, क्रोध, लोभ, अहंकार, ये सब किसकी प्रॉपर्टी है? ये रावण की प्रॉपर्टी है। परमात्मा की प्रॉपर्टी है सुख, आनंद, शक्ति, ज्ञान, पवित्रता, है ना, ये खुशी, प्रेम, ये सब कुछ किसकी प्रॉपर्टी है? परमपिता परमात्मा की प्रॉपर्टी है। तो ये रावण की प्रॉपर्टी अपने पास रखेंगे तो दुखी पाएंगे। फरिश्ता अर्थात जरा भी रावण की प्रॉपर्टी ना हो, मतलब कि दुख, अशांति, लोभ, मोह, अहंकार, ये सब कुछ क्या हो, ये हमारे अंदर ना हो। सब पुराने खाते भस्म करो तब कहेंगे डबल लाइट फरिश्ता। हल्के कब होंगे? जब हमारे अंदर से सारी इम्प्योरिटी, दुनिया, शरीर, शरीर की बातें, शरीर के रिश्ते, शरीर की धन दौलत के बारे में ही सोचते रहना दिन भर, ये हमें भारी कर देता है, लाइट नहीं रहने देता है। तो हमें क्या करना है, बीच बीच में हमें प्रैक्टिस करनी है, परमात्मा पिता को जितना हो सके हमें उनको याद करना है ताकि हम डबल लाइट रहें। और आगे समझने के लिए आप brahmakumaris सेंटर में जाएं। omshanti.